हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल को sociology classes पे। तो प्रश्नों के सीरीज के अंतर्गत सामाजिक स्तरीकरण से संबंधित कुछ प्रश्न देख रहे हैं हम। तो आइए देखते हैं उससे आगे के प्रश्न। तो आज का पहला प्रश्न है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए। तो कुछ जाति के संरचना सिद्धांत दिए हैं और उनसे संबंधित प्रतिपादक हैं। तो आइए देखते हैं पहला प्रश्न। पहला, जाति संरचनात्मक विशिष्ट, जाति संरचनात्मक भौतिक सार्वभौमिक या जाति सांस्कृतिक विशिष्ट या जाति सांस्कृतिक सार्वभौम से कौन कौन रिलेटेड है। तो पहला है जाति संरचनात्मक विशिष्ट जो है वह एडमंड लीच से संबंधित है। दूसरा जाति संरचनात्मक सार्वभौमिक यह फ्रेडरिक बार्थ से संबंधित है, ऑप्शन नंबर सी। और अगला है जाति सांस्कृतिक विशिष्ट, तो जाति सांस्कृतिक विशिष्ट की जो अवधारणा है वह लुइस ड्यूमो से संबंधित है। और जाति सांस्कृतिक सार्वभौम का संबंध जी एस घुरिये से है। तो यहाँ राइट आंसर हो जाएगा हमारा A, B C A D. अगला है, वेबर के अनुसार व्यक्ति की वर्ग स्थिति का निर्धारण करते हैं व्यक्ति की बाजार स्थिति, जीवन अवसर, जीवन शैली या परिस्थिति। तो जो व्यक्ति के वर्ग की स्थिति का निर्धारण व्यक्ति की जीवन अवसर के सिद्धांत, अर्थात व्यक्ति को जितना जीवन में अवसर मिलता है, कितने संसाधन उसे मिल रहे हैं, उस हिसाब से उसके वर्ग का निर्धारण होता है, ऐसा वेबर मानते हैं। और जीवन शैली का संबंध है कि एक जैसे लाइफ स्टाइल जीवन जीने वाले लोग एक वर्ग में रखे जाते हैं। वहीं बाजार की स्थिति का संबंध है, ये कहते हैं बाजार स्थिति भी वर्ग का निर्धारण करती है, व्यक्ति जितना उपभोग करता है, व्यक्ति की परिस्थिति या उसी हिसाब से मानी जाती है। तो यहाँ पर वेबर के अनुसार व्यक्ति की वर्ग स्थिति का निर्धारण करना व्यक्ति के जीवन अवसर की समानता या असमानता के ऊपर डिपेंड करता है। अगला है, निम्नलिखित पर विचार कीजिए, औपनिवेशिक शासन, भूमंडलीकरण, औद्योगिकरण, आरक्षण। तो इन निम्नलिखित में से कौन से कारक भारत के मध्य वर्ग के उदय का उदय में योगदान देते हैं? तो औपनिवेशिक शासन यह भी, भूमंडलीकरण यह भी, औद्योगिकरण, आरक्षण यह सभी मध्य वर्ग के उदय में योगदान प्रदान करते हैं।
अगला, आरक्षण ने पिछड़ेपन के लिए दौड़ को प्रोत्साहित किया है, यह किसने कहा है? एम एन श्रीनिवास ने, आंद्रे वेतई ने, एस सी राव के द्वारा या योगेंद्र सिंह के द्वारा? तो यह कथन जो है कि आरक्षण ने पिछड़ेपन को दौड़ के लिए प्रोत्साहित किया है, यह आंद्रे वेतई से संबंधित है। अगला है, सूची एक को सूची दो से मिलाएँ दिए गए कूटों के अनुसार। तो सूची एक में अवधारणाएँ हैं और सूची दो में उनसे संबंधित सिद्धांतकार। तो आइए देखते हैं। उपजाति, उपजाति की जो अवधारणा है वह जी एस घुरिये से संबंधित है। अगला है, हरिजन अभिजन की बात कौन करते हैं? तो हरिजन अभिजन की बात सच्चिदानंद जी करते हैं। विसंस्कृतिकरण की बात कौन करता है? तो विसंस्कृतिकरण की बात डी एन मजुमदार जी करते हैं। और वर्ण पुस्तकी, तो जो वर्ण पुस्तकी सम, का संबंध एम एन श्रीनिवास से संबंधित है। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा बी सी डी ई। तो बी सी डी ई हमारा राइट आंसर यहाँ हो जाएगा सी। अगला है, टालगट पार्सन्स ने सामाजिक विभेदीकरण के तीन कारक बताए हैं, वे हैं अधिकार गुण प्रदर्शन, संपत्ति अधिकार प्रदर्शन, संपत्ति अधिकार परंपराएँ या शक्ति गुण एवं परंपराएँ। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अधिकार गुण और प्रदर्शन। टालगट पार्सन्स ने सामाजिक विभेदीकरण के तीन कारक बताए हैं। अगला है, निम्नलिखित में से गलत युग्म की पहचान कीजिए। तो कौन सा गलत ही है इसमें? तो योग्यता तंत्र या माइकल यंग से संबंधित है। प्रकार्यात्मक आवश्यकता पार्सन से न संबंधित होकर मैलिनोवस्की से है। तो इसलिए हमारा राइट आंसर यही हो जाएगा कि गलत है, प्रकार्यात्मक आवश्यकता पार्सन से न रिलेट करके मैलिनोवस्की से संबंधित है। शासक वर्ग की बात जी मुस्का करते हैं और वर्ग विहीन समाज की बात मार्क्स कहते हैं। मार्क्स ने अपने साम्यवाद की अवधारणा में यह कहा है। अगला, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए। सूची एक और सूची दो में, सूची एक में है पुस्तक और सूची दो में संबंधित है उससे रचयिता। तो आइए देखते हैं। पहला है इंडियन मिडिल क्लासेस। तो इंडियन मिडिल क्लासेस की बात कौन करते हैं? तो इंडियन मिडिल क्लास की बात करते हैं B B Mishra. Dominance of state power in middle India, तो इसकी बात कौन करता है? Dominance of state power in middle India पुस्तक यह एम एस ए राय से संबंधित है। मिस्टेकन मॉडर्निटी तो मिस टेकन मॉडर्निटी किससे संबंधित है? यह दीपांकर गुप्ता से संबंधित है। अगला है caste and the economic frontier. तो caste and the economic frontier F G Bailey से संबंधित पुस्तक है। तो यहाँ हो जाएगा डी ए सी ई। तो डी ए सी ई यह ऑप्शन नंबर डी में है, तो ऑप्शन नंबर डी हमारा सही हो जाएगा। अगला कथन है, निम्नलिखित पर विचार कीजिए। टास्क फोर्स, अस्थायी समितियां, नौकरशाही या तदर्थ परियोजना। तो इसमें पूछा है इनमें से एडहॉक्रेसी की विशेषताएं बताइए। अब तो पहले एडहॉक्रेसी जो शब्द है इसका मतलब क्या है समझ लेते हैं। तो जब कोई ऐसा समाज हो जो जोखिम उठाकर व्यापार करता है, नए नए इन्वेंशन करता है, ऐसे समाज को एडहोक्रेसी नाम दिया गया है। तकनीकी समाज तकनीकी का प्रयोग करने के लिए जोखिम उठाता है या नए नए आविष्कार करता रहता है, तो ऐसे समाजों की विशेषताओं में कौन सा सम्मिलित है यह यहाँ पर पूछा गया है। तो यहाँ हो जाएगा टास्क फोर्स, अस्थायी समितियाँ और तदर्थ परियोजना टीम ऐसे समाजों की प्रमुख विशेषता होती, नौकरशाही नहीं होती। तो राइट आंसर हमारा डी हो जाएगा। यह मुख्यतः कंपनी, कंपनियों के बारे के संदर्भ में है। तो ऐसी कौन सी कंपनी या समाज, कंपनी समाज के संदर्भ में यह विशेषता पूछी गई है। तो कंपनियों में नए इन्वेंशन के लिए टास्क फोर्स गठित की जाती है, अस्थायी समितियां बनाई जाती हैं और परियोजनाओं के लिए नई टीमों का गठन किया जाता है। अगला, निम्नलिखित पर विचार करें। यह अवधारणा गोल्ड थोर्प तथा लॉकवुड ने दी है। यह अध्ययन अमेरिकी समाज में किया गया है। यह कंजर्वेटिव दल को मतदान करते हैं। यह मुख्य रूप से मध्यम वर्गीय जीवन जीते हैं। और प्रश्न यहाँ पर दिया है, इसमें से प्रभावशाली श्रमिक की विशेषता कौन सी है? तो प्रभावशाली श्रमिक की विशेषता कौन सी है, इसमें यह पूछा है। तो कौन सी सही है? तो जो प्रभावशाली श्रमिक की अवधारणा है वह गोल्डन थॉर्प और लॉकवुड ने दिया है। यह कथन सही है। यह अध्ययन अमेरिकी समाज में किया गया है, यह कथन हमारा गलत है। यह यूरोपीय समाज से संबंधित है। और यह कंजर्वेटिव दल का मतदान करते हैं, यह भी कथन सही है। यह मुख्य रूप से मध्यम वर्गीय जीवन जीते हैं, यह भी कथन सही है। प्रभावशाली वर्ग के बारे में इन्होंने तीन विशेषताएं बताई हैं, एक, तीन और चार। इसका राइट आंसर हो जाएगा बी। अगला है, सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए। तो यहाँ पे अध्ययन किए गए क्षेत्र हैं सूची वन में और उनसे संबंधित समाजशास्त्री। तो पहला है बीसी पारा उड़ीसा में कौन किसने अध्ययन किया है? तो बीसी पारा उड़ीसा का अध्ययन एफ जी बेली के द्वारा किया गया है। शाहाबाद चमार का अध्ययन किसने किया है? तो शाहाबाद चमार का अध्ययन कैथी सच्चिदानंद जी ने यहाँ पर अभिजन हरिजन की बात कही थी शाहाबाद चमार का अध्ययन करके। अगला है कुंबा पेटी तंजौर, तो कैथलीन गप के द्वारा तंजौर गांव का अध्ययन किया गया था। और इसके बाद यादवपुर दिल्ली, यादवपुर दिल्ली का अध्ययन यह एम एस ए राव के द्वारा किया गया था। यहाँ इन्होंने मिडिल क्लास का अध्ययन किया था एम एस राव ने। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा B C D A A. अगला है निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता प्रभु जाति के लिए अनिवार्य नहीं है? तो राजनैतिक शक्ति की बात होगी, संख्यात्मक शक्ति की बात होती है, आर्थिक शक्ति की बात होती है, लेकिन सांस्कृतिक शक्ति की बात नहीं होती है। तो यहाँ पूछा है कौन सा अनिवार्य नहीं है, तो राइट आंसर हो जाएगा हमारा बी, सांस्कृतिक शक्ति प्रभु जाति के लिए अनिवार्य नहीं है। अगला, निम्नलिखित में से कौन सी जाति की विशेषताएं हैं? सहभोजित्व, अंतःविवाह, सांस्कृतिक परिस्थिति, धार्मिक आधार। तो यहाँ पे सहभोजित्व मतलब सहभोजित्व का अर्थ यहाँ पे हो जाएगा अपनी ही जाति में भोजन करना या अपने ही समाज में भोजन करना, या भोजन निषेध भी कह सकते हैं। तो यह भी होगा। अंतःविवाही होती हैं जातियाँ, सांस्कृतिक परिस्थिति अर्थात प्रदान की जाती है और धार्मिक आधार होता है। तो राइट आंसर हमारा डी हो जाएगा। अगला, निम्नलिखित में से किसने सामाजिक स्तरीकरण का आधार नहीं माना जा सकता, अर्थात किसे सामाजिक स्तरीकरण का आधार नहीं माना जाता? तो शिक्षा, व्यवसाय, आय या बुद्धि। तो राइट आंसर हो जाएगा बुद्धि को सामाजिक स्तरीकरण का आधार नहीं माना गया है। शिक्षित व्यक्तियों को अलग स्तरीकृत किया गया है, व्यवसाय के रूप में भी अलग किया गया है और आय के भी सामाजिक स्तरीकरण किया जाता है मध्यम वर्गीय, निम्न वर्गीय जैसे संदर्भ में। और व्यवसाय के रूप में पूंजीपति वर्ग या मजदूर वर्ग, और शिक्षा के संदर्भ में हो जाता है एक बौद्धिक वर्ग बना दिया जाता है, शिक्षित लोगों का वर्ग एक अशिक्षित लोगों का वर्ग, लेकिन बुद्धि के हिसाब से अलग समूह स्तरीकरण, सामाजिक स्तरीकरण नहीं माना गया। तो राइट आंसर हमारा हो जाएगा बी। अगला, निम्नलिखित पर विचार कीजिए। यह अवधारणा टी वेबलन से विकसित की है। यह वर्ग उत्पादन में योगदान नहीं करता है। यह वर्ग दस की उपभोग करता है। इस वर्ग के पास राजनैतिक शक्ति नहीं होती है। तो निम्नलिखित में से कौन सी विलासी वर्ग की विशेषता है?
तो लेजर क्लास की यहाँ पर विशेषता की है कि कौन सी लेजर क्लास की विशेषता है, तो राइट आंसर हो जाएगा इसकी अवधारणा थर्स्टिन वेबलर ने विकसित की है। इसका वर्ग उत्पादन में योगदान नहीं करता है, यह भी कथन सही है। यह वर्ग दशकी उपभोग करता है या अत्यधिक दर्शकी अर्थात दिखावे का उपभोग करता है और इसके पास कोई राजनैतिक शक्ति भी नहीं होती है, सॉरी इसके पास राजनैतिक शक्ति होती है नहीं, तो राजनैतिक शक्ति नहीं होती है, इसलिए राइट आंसर हो जाएगा एक दो तीन। तो यहाँ पर डी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। यहाँ पर थोड़ा विकल्प मिसिंग है, तो यहाँ पे चार है और यहाँ पे तीन, तो राइट आंसर हमारा डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, फ्रैंक पार्किंसन ने पूर्वी यूरोपीय साम्यवादी समाजों में चार स्तरों की चर्चा की है, तो निम्नलिखित में से उन्होंने किस स्तरों की चर्चा नहीं बताई है? निवेशक, श्वेत वसन बुद्धिजीवी, कुशल श्रमिक स्थिति या अकुशल श्रमिक स्थिति। तो इसका राइट आंसर ये हो जाएगा, फ्रैंक पार्किंसन ने पूर्वी यूरोपीय साम्यवादी समाजों में निवेशक स्तर की चर्चा नहीं की है। अगला, imperative of coordinated association ICA की अवधारणा किसने विकसित की है? George Simmel, Lewis Coser, Ralph Dahrendorf और कार्ल पॉपर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, राल्फ डेहरेनडॉर्फ के द्वारा इंपरेटिव ऑफ कोऑर्डिनेटेड एसोसिएशन की बात की गई है और यह पूछा भी जा चुका है, तो यह इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। अगला, जातिवाद का अर्थ है दूसरी जातियों के अति पूर्वाग्रह, जाति प्रथा के प्रति दुर्भावना, अपने जातिगत हितों पर सर्वाधिक महत्व देना या जातिगत नियमों का पालन करना। तो यहाँ राइट आंसर हो जाएगा सी। तो जातिवाद भी इम्पोर्टेंट टॉपिक होता है क्योंकि यह अभी प्रेजेंट में राजनीतिक हलचल की वजह से जातिवादता बढ़ गई है, जिसके कारण कथन एवं कारण के रूप में यह क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अगला प्रश्न है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए। सूची वन में अवधारणाएं दी हैं, सूची दो में उनसे संबंधित समाजशास्त्री। तो परिस्थिति ख्याति की अवधारणा किससे संबंधित है? तो परिस्थिति ख्याति की जो अवधारणा है वह लॉयड वार्नर वार्नर से संबंधित है। जीवन अवसर का सिद्धांत हमारा मैक्स वेबर से संबंधित है। मानसिक उत्पादन, जो मानसिक उत्पादन की बात कौन करता है? यह आर के मर्टन करते हैं। और लंपट सर्वहारा की बात कौन करते हैं? Karl Marx. तो हमारा आंसर हो जाएगा D A D A E B.
तो डी ए ई बी हमारा एक ही ऑप्शन है, तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला कथन है, डेविड एफ पोकाक ने अपने गुजरात के अध्ययन में पाया है कि जब कोई जाति प्रव्रजन करती है तो अपनी परिस्थिति को कम करके बताती है, अपनी परिस्थिति को यथास्थिति वर्णित करती है, या अपनी पहचान छुपाती है, या अपनी परिस्थिति को थोड़ा बढ़ा चढ़ा कर बताती है। तो बी जो पोकाक है उन्होंने अपने अध्ययन में यह पाया कि अगर कोई जाति एक जगह से दूसरी जाति दूसरे जगह प्रवास करती है तो वह अपनी स्थिति को बढ़ा चढ़ा कर बताती है, भले वह यहाँ निम्न स्थिति का हो, लेकिन अब जब वह बाहर कहीं प्रवास या कार्य के लिए जाता है तो वहाँ अपनी स्थिति को उच्च बताता है। अगला, किसी जाति को तब तक अधोगामी गतिशीलता प्राप्त नहीं हो सकती जब तक कि उसे राजनैतिक शक्ति प्राप्त न हो, उसमें आर्थिक शक्ति न प्राप्त हो, या अन्य जातियों ने उसे स्वीकार न कर लें, या उसे राजनैतिक शक्ति न राजनैतिक और आर्थिक शक्ति न प्राप्त हो। तो अगर जातीय गतिशीलता होती है तो उसे तब तक उसे स्वीकार नहीं किया जाता जब तक कि उस जाति के लोग उसे स्वीकार न कर ले। तो राइट आंसर हमारा सी हो जाएगा। अगला है, फ्रांसीसी दार्शनिक ने जैविक असमानताओं को प्राकृतिक या शारीरिक असमानता के रूप में निर्धारित किया है। तो निम्न किसने यह कहा है कि कि जैविक असमानता को प्राकृतिक या शारीरिक असमानता के रूप में निर्धारित किया जा सकता है? Rousseau, Durkheim, Simmel, Saint Simon. तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। रूसो ने कहा कि जैविक असमानता को प्राकृतिक या शारीरिक असमानता के रूप में निर्धारित किया जा सकता है। अगला है, यह विचार किससे संबंधित है कि नियोक्ता नियुक्ति संबंध मूलभूत हित विरोधियों से मुक्त नहीं है। श्रमिक अधिकतम भत्ते हेतु प्रयासरत रहता है, वहीं मालिक अधिकतम लाभ हेतु। तो किसका यह विचार है कि जो श्रमिक होता है वह हमेशा अधिक से अधिक अपने भत्ते को पाने के लिए प्रयास रहता है, वहीं मालिक जो है अधिक से अधिक लाभ प्रयास हेतु, अर्थात लाभ कैसे शोषण करके श्रमिकों का लाभ प्राप्त किया जा सके। तो Karl Marx, Max Weber, M Mann या गोल्ड थ्रोप लॉकवुड। तो यह कथन हमारा एम मैन से संबंधित है, तो एम मैन हिम है। तो यह अगला, राज्य की उत्पत्ति सामान्य इच्छा सिद्धांत किस विचार ने प्रस्तुत किया है? तो किस विचारक ने राज्य की उत्पत्ति का सामान्य इच्छा सिद्धांत प्रतिपादित किया है? Montesquieu, Rousseau, John Locke, Thomas Hobbes. तो राज्य की उत्पत्ति की सामान्य इच्छा का सिद्धांत रूसो ने प्रतिपादित किया है। अगला है हेनरी माइने। हेनरी माइने के अनुसार जाति की उत्पत्ति है।
हेनरी मायने है हेनरी मैनहीम। तो यह व्यावसायिक विभाजनों द्वारा जाति को निर्मित करता है, पुरोहित परिभाषावाद के रूप में या शिकारी दल के रूप में या धार्मिक मूल्य। तो हेनरी मायने ने जाति की उत्पत्ति जो है व्यावसायिक विभाजनों द्वारा जाति निर्मित होती है, ऐसी बात कही है। निम्न कथन में से कौन सा तथ्य असत्य है, अर्थात गलत है? सभी समाजों में सामाजिक स्तरीकरण के प्रतिमान एक समान होते हैं, तो पहला ही कथन असत्य है। कहा कि सभी समाजों में सामाजिक स्तरीकरण के प्रतिमान अलग अलग होते हैं। बाकी ऑप्शन देख लेते हैं। सामाजिक स्तरीकरण की प्रक्रिया द्वारा व्यक्ति परिवारों के असमान व्यवस्था को स्थापित किया जाता है, सही है। आधुनिक समाजों में स्तरीकरण का आधार मुख्यतः अर्जित होता है, यह भी कथन सही है। समाजवादी समाजों में स्तरीकरण पाया जाता है, यह भी सही है। तो यहाँ पूछा है कौन सा असत्य है, तो ऑप्शन नंबर ए हमारा असत्य है कि सभी समाजों में सामाजिक स्तरीकरण के प्रतिमान समान होते हैं। अगला, एम जी स्मिथ द्वारा दिए गए स्तरीकरण संबंधी दृष्टांत की जिस आधार पर आलोचना की गई है वह है, यह एकमात्र औद्योगिकृत समाजों के लिए लागू होता है। इसमें आधुनिक औद्योगिक समाज में शैक्षिक संगठन की भूमिका अपेक्षा होती है। यह यह सामाजिक असमानता को सार्वभौमिक अवधारणा नहीं मानता है या यह मात्र पूर्व औद्योगिक समाजों पर लागू होता है। तो जो स्मिथ ने जो स्तरीकरण की व्याख्या की है, स्मिथ एक अर्थशास्त्री है, तो उन्होंने अपने पूर्व औद्योगिक समाजों के अनुसार स्तरीकरण की बात कही है, जो कि आधुनिक समाजों पर लागू नहीं होता है। इस बात को लेकर इनकी आलोचना की गई है। निम्न में से कौन सर्व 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 उपयुक्त है? दोनों मार्क्स और वेबर इस बात से सहमत है कि उत्पादन के साधनों पर नियंत्रण ही वर्ग के लिए मात्र निर्धारक है। अगला है, मार्क्स तथा वेबर दोनों इस बात से सहमत हैं कि वर्ग वर्ग का निर्धारण सर्वाधिक महत्वपूर्ण कारक आर्थिक है। और पूछा है जहाँ मार्क्स ने माना है कि वर्ग के निर्धारण का प्राथमिक आधार जीवन अवसर है, न कि आर्थिक कारक, वेबर ऐसा नहीं मानते हैं। अगला है, मार्क्स और वेबर मानते हैं कि वर्ग वैमनस्यता अतः क्रांति परिवर्तन होगी। तो यहाँ पे राइट आंसर सी होगा। यहाँ पे थोड़ा सा ऑप्शन गलत दे दिया है, यहाँ मार्क्स की जगह वेबर होना चाहिए और वेबर की जगह मार्क्स होना चाहिए। तो राइट आंसर हमारा सी ही होगा कि जहाँ वेबर ने माना है कि वर्ग के निर्धारण का प्राथमिक आधार जीवन अवसर है और न कि आर्थिक कारक, मार्क्स ऐसा मानते हैं।
अगला, कौन सा सर्वोपयुक्त है मैक्स वेबर की स्तरीकरण की अवधारणा में? मार्क्स के स्तरीकरण के विचारों को कुल बिल्कुल विपरीत है। यह मार्क्स का स्तरीकरण के सिद्धांत का विस्तार है। यह मार्क्स के स्तरीकरण के विचारों की अस्वीकृति है। यह मार्क्स के स्तरीकरण के विचारों का सुधार है। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा डी, कि मैक्स वेबर का जो स्तरीकरण है वह मार्क्स के स्तरीकरण के विचारों का सुधार है। जहाँ मार्क्स कहते हैं कि केवल ही केवल आर्थिक कारक ही है स्तरीकरण का, वहीं मार्क्स वेबर कहते हैं स्तरीकरण की भूमिकाएँ अन्य अर्थात अन्य कारक भी निर्धारित करती हैं। दरिद्रीकरण की प्रक्रिया का अर्थ है, दरिद्रीकरण की प्रक्रिया का अर्थ क्या है? किसी बुर्जुआ वर्ग का श्रमिक वर्ग में शामिल हो जाना, किसी मध्यवर्ती वर्ग का श्रमिक वर्ग में मिल जाना, या किसी निम्न मध्यम वर्ग का श्रमिक वर्ग में मिल जाना, या किसी वर्ग का मध्यम वर्ग में मिल जाना। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, जब कोई मध्यवर्ती वर्ग श्रमिक वर्ग में मिल जाता है तो उसे दरिद्रीकरण या बुर्जुआईकरण कहा जाता है। तो आज की वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और डेली क्विज के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल सोशियोलॉजी के चैनल पर जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवाया जाएगा। तो वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक एंड शेयर करें।